फ्रेंड, जब हम किचन में काम करते हैं तो बहुत सारे ऐसे tips यूज करते हैं जिससे हमारा काम बहुत जल्दी हो जाता है और फटाफट होता है, टाइम का बचत होता है, पैसे की बचत होता है। तो चलिए कुछ ऐसा ही वीडियो में मैं tipsandtips लेके आई हूँ जो कि हमारे काम को बहुत जल्दी कर देने वाला है और आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, अच्छा लगे तो like share comment and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे पहला tips है फ्रेंड, इस तरह का कॉलगेट को लेकर के। तो देखिए, कभी हमारे अभी ठंडी का मौसम है, ओठ फट जाता है। तो ओठ फटने के बाद क्या होता है, उसमें पापड़ी निकलने लगता है फ्रेंड, कभी-कभी फट जाता है, ब्लड भी निकलने लगता है। तो क्या करना है, उसके ऊपर इस तरह से कॉलगेट को लगा लेना है। इसे 10 से 15 सेकेंड तक लगाए रखिएगा फ्रेंड। तो देखिएगा उसके बाद हल्का आ, कपड़े को गीला करके पोंछ लीजिएगा फ्रेंड। देखिएगा आपका ओठ बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है। इसे कम से कम सप्ताह में 2 बार कीजिएगा। तो कंटिन्यू करते रहने से क्या होता है ना फ्रेंड, इसका कलर भी ओठ का चेंज होता है, हल्का पिंकिश जैसा कन्वर्ट होता है। तो बहुत अच्छा tips है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड बढ़ते हैं अपने अगले tips की ओर, जो कि बिंदी को लेकर के है। बिंदी का यदि हम कपड़े के साथ मैचिंग पहनते हैं, लगाते हैं फ्रेंड, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और यदि वही मैचिंग बिंदी हमारे पास ना हो तो हमें क्या करना चाहिए, हम बहुत सोच में पड़ जाते हैं कि अब क्या करें, हमारे पास तो मैचिंग बिंदी है ही नहीं। तो एक यहाँ tips मैं बताती हूँ फ्रेंड, यदि आपके पास नेल पेंट आपके कपड़े का मैचिंग का है तो आप किसी भी बिंदी पर जिसका कलर हल्का हो उस नेल पेंट को उसके ऊपर लगा लीजिए, तो आपका देखिए कपड़े का क्लॉथ का मैचिंग बन जाता है। या यहाँ पे आप स्केच पेन भी यूज कर सकते हैं जो कलरफुल होता है ना फ्रेंड। तो बिंदी बिंदी पर येलो बिंदी हो चाहे फिर हल्का कलर का जो बिंदी है ना उसके ऊपर इस तरह से आप कलर कर दीजिए, तो बिल्कुल भी आपका मैचिंग मैचिंग बिंदी बन के तैयार हो जाता है। ये भी बहुत अच्छा tips है फ्रेंड, अर्जेंट के लिए, ज़रूरत के समय के लिए। तो आपको यह tips कैसा लगा फ्रेंड, और ये भी बताइएगा कि क्या आप इस तरह का यूज किया करते हैं क्या, यह tips आपको मालूम था क्या। तो चलिए बढ़ते हैं अगले tips की ओर। तो फ्रेंड कभी हम काजल लगाते हैं ना तो हमारा काजल बहुत फैल जाता है नीचे। क्यों फैलता है? क्योंकि हम यहाँ पाउडर नहीं लगाते हैं, तो पाउडर लगाने से बिल्कुल भी नहीं फैलेगा। लेकिन फ्रेंड जो फैल चुका है उसे क्या करना है, तो उसे मिटाना पड़ेगा। तो लेकिन हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग यहाँ पे वैसलीन लेंगे या फिर कोकोनट ऑयल लेंगे या फिर किसी टाइप का जो ऑयल है ना फ्रेंड, उसे बहुत जल्दी हमारा काजल आंखों के नीचे का मिट जाता है। ज़्यादा प्रेस करके नहीं मिटाइएगा, नहीं तो स्किन पेन होने लगेगा, रैशेस पड़ जाएगा। तो इस तरह सॉफ्ट कपड़े से हमें मिटाना है और देखिए ऑयल मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल भी लेकर के मिटाती हूँ, कभी वैसलीन लेके मिटा लेती हूँ। जनरली ज़रूरत नहीं पड़ता क्योंकि मैं काजल के नीचे पाउडर लगा लेती हूँ। तो इस तरह से पाउडर लगा लीजिए कीजिए फ्रेंड काजल के ऊपर भी, ताकि आपका काजल कभी नहीं फैलेगा। बच्चों को भी काजल लगाते हैं ना तो इसके ऊपर पाउडर ज़रूर लगा लिया कीजिए। ये भी बहुत अच्छा tips है फ्रेंड। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले tips की ओर, जो कि है हमारा कैंची को लेकर के, चाकू को लेकर के। तो कभी भी हमारा कैंची और चाकू का शार्पनेस ख़त्म हो जाता है तो हम क्या करते हैं, हमें बहुत टेंशन होने लगता है, हमारा सब्जियाँ नहीं करता है, हम कोई भी चीज़ काटना चाहें तो जल्दी नहीं करता है। तो यहाँ पे यदि हमारे पास सिरामिक्स का बाउल है या फिर कप है, कप में हम चाय पीते हैं, हमारे पास रहता ही रहता है, इस तरह से उसके ऊपर एक से दो मिनट रगड़ लीजिए फ्रेंड। तो देखिए शार्पनेस हमारा कैंची चाकू का वापस आ जाता है। तो फ्रेंड चलिए बढ़ते हैं अपने अगले tips की ओर। यह है फ्रेंड बाउल। तो बाउल का क्या करने वाले हैं फ्रेंड, कभी भी हमारे घर में पार्टी कोई फंक्शन वगैरह होता है, चाहे कभी हमें बच्चे के लिए यह जो मैं करने जा रही हूँ फ्रेंड बहुत यूज होता है। तो देखिए कभी भी पार्टी फंक्शन होता है तो हम बाहर से प्लेट मंगवा लेते हैं, लेकिन प्लेट और बाउल कभी-कभी ख़त्म हो जाता है। जो प्लेट होता है ना फ्रेंड कागज़ वाला, तो वो मंगाते हैं और कभी-कभी ख़त्म हो जाता है। तो क्या करना है, अर्जेंट में घर पे ही बना ले सकते हैं हम लोग इस टाइप का बाउल या प्लेट, लेकिन हमारे पास अल्युमिनियम फॉइल अवेलेबल होना चाहिए। तो अल्युमिनियम फॉइल हर के घर, हर घर के में रहता है फ्रेंड। तो इस तरह से आप किसी भी बॉल को यदि बनाना है तो उसके ऊपर इस तरह पलट लीजिए और प्रेस करके इस तरह से बना सकते हैं। देखिए कितना सुंदर हमारे पास बॉल बन के अल्युमिनियम फॉइल का तैयार हो चुका है। तो अर्जेंट में इमरजेंसी समय में बहुत काम आने वाला चीज़ है फ्रेंड। और इस तरह बना करके आप बच्चे को भी इसमें मिक्सचर बिस्किट वगैरह दे सकते हैं खाने के लिए। तो बहुत काम का tips है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज करते हैं। और क्या आप यूज करते हैं ज़रूर कमेंट कीजिएगा और कैसा लगा। तो फ्रेंड ये सर tips में से, सारे tips में से आपको कौन सा सबसे पसंद आया ज़रूर कमेंट कीजिए। मेरा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड, लाइक कर दीजिए एंड ऑल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा फ्रेंड, ताकि मेरा हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फिर से मिलते हैं फ्रेंड नए वीडियो में नए tips के साथ, नए tricks के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।